पहले रानियों के बच्चे संभालने के लिए कुछ महिलाएं होती, राजकुमार राजकुमारियां जो होते उनको संभालने की कुछ कुछ महिलाएं होती, भाई ये इन बच्चों का ध्यान रखेगी। उन महिलाओं को बोलते धाय। क्या बोलते? जैसे मैं आज कहूं कि आज कोई एक महिला है, वर्किंग वुमन है, किसी ऑफिस में काम करती है, तो उसके बच्चे को कौन संभाले? तो आजकल क्रेच बने हुए होते हैं, है ना, अपने बच्चों को क्रेच में छोड़ के चले जाओ। भाई पहले तो क्या गांव के अंदर तो क्या था, दादी नानी बुआन मामीन को इनको संभाल ले। अब जब यहाँ पे शहर के अंदर आप रहते मियाँ बीवी हो तो टाबरों को कौन संभाले? तो बाकायदा क्रेच बने होते हैं। क्रेच के अंदर अपने बच्चे को सुबह छोड़ जाओ, वहां कुछ महिलाएं हैं जो उन बच्चों को दिन में संभाल लेगी, शाम को ऑफिस से आते टाइम अपने बच्चे को वापस लेके जाओ। वो जो क्रेच वाला सिस्टम है वो पहले क्या था? अच्छा, वो जो धाई है, अब भाई बच्चे को वो संभाल रही तो माई हो गई वो, तो धाई माई बोलते बाद में उसको, क्या बोलते? धाई। तो उदय सिंह को संभालने के लिए जो धाई माँ थे उनका नाम क्या था? पन्ना। इसलिए हम उनको क्या बोलने लगे? कर्मावती जब जोहर कर रही थी तो कर्मावती ने पन्ना को बुला कहा कि पन्ना, इतने दिन मैं तो थी माँ और तू थी इसकी धाई माँ, लेकिन अब मैं तो मर रही हूं, तो तू ही उदय सिंह की माँ है और तू ही उदय सिंह की धाई, अब तू ध्यान रखना इसका। ठीक है, आप कह के जा रहे हो तो मैं ध्यान रखूंगी इसका। अब नौकर गया भाग के, नौकर ने जाके पन्ना धाय को कहा कि माँ पन्ना, विक्र-, Banvir ने विक्रमादित्य को मार दिया और वो किसको मारने के लिए आ रहा है? उदय सिंह। और वो महिला बेचारी सोचती है कि उदय सिंह का मरना केवल उदय सिंह का मरना थोड़ी है, उदय सिंह के मरने का मतलब है मेवाड़ के राज का समाप्त होना, उदय सिंह के मरने का मतलब है सांगा के परिवार का समाप्त होना, उदय सिंह के मरने का मतलब है मेवाड़ के राजा का समाप्त होना, और राजा के समाप्त होने का मतलब है राष्ट्र का समाप्त होना, देश खत्म हो जाएगा। और उसे लगता है कि हर कीमत पे मुझे उदय सिंह को बचा लेना चाहिए। पर अब करे क्या, क्या इलाज है? एक इलाज है कि बूंदी भाग जाओ, बूंदी का उदय सिंह ननिहाल था वहां, बूंदी की तरफ चले जाओ। पर उसे लगा कि नहीं भागेंगे इतनी देर में तो Banvir आ आ जाएगा। उस महिला के और कुछ दिमाग में आया नहीं। उसका खुद का एक बेटा था चंदन, क्या नाम था? उसने फटाफट चंदन को राजकुमारों वाले कपड़े पहनाए, उसको चारपाई पे सुलाया और उसके ऊपर कपड़ा डाल दिया, रजाई वजाई डाल दी उसके ऊपर, चादर डाल दी उसके ऊपर। Banvir गुस्से में था, नंगी तलवार लेके आया, उसने बोला कहाँ है वो, कहाँ है उदय सिंह का है? तो कई देर उसने नाटक किया कि क्यों मार रहा है, क्या मिल जाएगा, छोड़ दे, हम यहाँ रहेंगे नहीं, तेरे को राज करना है राज कर तू, हम बूंदी चले जाएंगे वापस, यहाँ तेरे को कभी नहीं दिखेंगे, मार मत, क्या मिलेगा तेरे को। Banvir गुस्से में था, उसने बता रही है तेरे को सलटाऊं मैं। तो उसने वैसे एक्टिंग करते हुए और कहा ये रहा ये सोरान, लब मारना तो मार दे, इससे कुछ निकलता है तेरे को। उसने चादर उगाड़ के देखा नहीं, वो चंदन को ही मार गया। ना भूतो ना भविष्य थी, ऐसा दुनिया में कभी नहीं हुआ कि किसी मां ने अपने बेटे को अपने आंखों के आगे कटवा दिया हो। ऐसा एकमात्र करने वाली कोई महिला अभी थी तो वो कौन थी?
वो प्रातः स्मरणीय है, वो अविस्मरणीय है। उनकी सुबह सुबह पूजा की जानी चाहिए, उनको कभी नहीं भूला जाना चाहिए। एक महिला ने अपने राष्ट्र को बचाने के लिए, अपने राजा को बचाने के लिए अपने पुत्र का बलिदान दे दिया। वो महिला कौन थी? पर अब बेचारी पन्ना धाय को लगा कि अंधेरे का सा टाइम था, शाम का सा टाइम था, जैसे ही Banvir वहां से वापस गया, अंधेरा पड़ा, वो उदय सिंह को छुपा रखा था, उसको बाहर निकालती है, चंदन की लाश उठाती है, आगे जाके दोनों चंदन का अंतिम संस्कार करते हैं। पर अब दिक्कत ये कि अब जाए कहां, और उसे लगा यदि मैं बूंदी की तरफ गई तो Banvir के लोग पक्का बीच में कहीं ना कहीं देख सकते हैं, इनको सबसे अधिक तो यही होगा भाई मैं कहां जाऊंगी, बूंदी की तरफ, तो बूंदी तो नहीं जाना चाहिए मेरे को। तो पन्ना धाय वहां से आती है टोडा, कहां पे आती है? टोंक आती है, टोडा की तरफ आती है। टोडा के राजा को वो आके कहती है कि देख ये ये बात होगी, तू हमें शरण दे। और टोडा का राजा हिल गया और टोडा के राजा ने कहा कि पन्ना धाय, वो Banvir को यदि पता चल गया मैंने शरण दे रखी, वो धो के रख देगा, तो मैं नहीं रख सकता, तुम रुपए टक्के पैसे जीते चाहिए वो ले जाओ। उसने यहां से घोड़े गाड़ियां पैसे टक्के दिए और पन्ना धाय उदय सिंह को यहां से रवाना किया। भेष बदल के यहां से पहुंचे डूंगरपुर। कहां गए? डूंगरपुर के राजा को जाके सेम बात कही कि तू हमें शरण दे। डूंगरपुर राजा ने सेम कहा, पन्ना रुपए चाहिए तो ले जा, घोड़े गाड़ियां चाहिए तो ले जा, शरण देने की हिम्मत नहीं है। रखे हैं कहीं Banvir को पता चल गया हम कहां कहां लड़ाई लेते फिरेंगे। पन्ना धाय को लगा अब जाए कहां, उदय सिंह को लेके भटके कहां। और उसे दिमाग में आया कि मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी Kumbhalgarh है। मेवाड़ के राणा पे जब भी संकट आए तो उसे कहां चले जाना चाहिए। और वो छुपते छुपाते भेष बदलते बदलते वहां से पहुंचे Kumbhalgarh. कहां पे आए? कौन कौन? Kumbhalgarh का किला उस समय एक बंदे को दिया था और उस बंदे का नाम था आशा देवपुरा। क्या नाम था? देवपुरा जाति है Kumbhalgarh के आसपास में एक जाति है, उस जाति का नाम क्या है? आगे आप पढ़ेंगे, राजस्थान की पॉलिटी पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे। राजस्थान में सबसे कम समय तक रहने वाले सीएम कौन थे? हीरालाल देवपुरा। राजस्थान के सबसे कम समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल देव, वो Kumbhalgarh के थे। इसका मतलब Kumbhalgarh के आसपास एक जाति है, उस जाति का नाम क्या है? देवपुरा। तो मुख्यमंत्री वे, उनका नाम तो था हीरालाल देवपुरा। और उस टाइम किला जिस आदमी के पास था उसका नाम क्या था? पन्ना धाय आशा देवपुरा के पास गए। उसने आशा देवपुरा जाकर, आशा देवपुरा मैं पन्ना, ये उदय सिंह है, ये ये घटना हो गई, हमें अंदर आने की शरण दे। अब आशा देवपुरा हिल गया। ओहो, उसने कहा नहीं नहीं पार नहीं पड़ेगी, तू मरवाएगी, मैं तो एकदम मेवाड़ के अंदर बैठ के शरण दूंगा, Banvir कल ही आगे ऊपर से चमड़ी उतार लेगा मेरी। तो पन्ना धाय ने कहा दिमाग खराब है तेरा, जाए कहां? मेवाड़ का राणा Kumbhalgarh के किले में नहीं आएगा तो कहां आएगा? राणा ये है, राणा Banvir नहीं है, धोखे से बैठा हुआ है, आज नहीं तो कल उदय सिंह बनेगा। उसने कहा कल किसने देखा है, Banvir आज ही मार देगा आके। वो उनके बीच बहस चल रही थी। ये बात पता चलती है आशा देवपुरा की मां को कि भाई मेरा बेटा पन्ना और उदय सिंह को अंदर आने से मना कर रहा है। आशा देवपुरा की मां बाहर आती है और वो आगे आशा देवपुरा को फटकारती है कि लिचड़, ये किला सांगा का है, सांगा हमें ये किला दे के गए थे कि इस किले की रक्षा करना, और तू आज सांगा के बेटे को मना कर रहा है कि अंदर मत आओ, शर्म नहीं आती तुझे? इस दिन के लिए दूध पिला के बड़ा किया था, मर जा तू कहीं जाके। और आशा देवपुरा को मां ने जब फटकारा तो उसने उन दोनों कहा भाई तुम दोनों अंदर आ जाओ। अब भाई कई दिन तो चुपचाप बैठे रहे, किसी से कोई चर्चा ही नहीं की। थोड़े दिन में जब लगा कि थोड़ा मामला शांत है तो पन्ना धाय, उदय सिंह, आशा देवपुरा, दो चार जो भी अंदर लोग जिनको ये बात पता थी, इन सबने सलुम्बर वालों के पास मैसेज किया। किसके पास मैसेज किया? मेवाड़ में राजा कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा कौन तय करेगा। और ऐसे सलुम्बर की तरह कई ठिकाने और थे, बड़े बड़े ठिकाने थे, उनको धीरे धीरे मैसेज किए कि चुपचाप Kumbhalgarh आके मिलो, किसी को बताना मत ये बात। और कई सामंत यहाँ Kumbhalgarh आए, Kumbhalgarh आए तो उनको कहा गया शर्म नहीं आती तुम्हें, तुम्हारा राजा Banvir बना हुआ है, तुम Banvir के नीचे बैठे हुए हो। तो उन्होंने कहा क्या करें, सांगा के चार बेटे थे, चारों मर गए, भोजराज जी पहले ही मर गए थे, रतन सिंह बूंदीवाल लड़ाई में काम आ गए, विक्रमादित्य उदय सिंह दोनों को Banvir ने मार दिया। अरे कहां मार दिया उदय सिंह? उदय सिंह जिंदा है, कहां पे? ये रहा। तो वहां उस दिन कौन मरा था? तो पन्ना धाय ने कहा वो मेरा बेटा चंदन था। पर अब दिक्कत दूसरी, उदय सिंह का पूरा बचपन ही बूंदी बीता था, इसलिए उदय सिंह को मेवाड़ वाले पहचानते ही नहीं थे। इसलिए जैसे मेवाड़ वालों का ये उदय सिंह, मेवाड़ वाले हंसे और हंस के उन्होंने कहा पन्ना धाय इतने भोले समझे, अब मतलब तेरे मन में इतना पाप, तू ये सब करेगी हमने सोचा भी नहीं था, हमें सब पता है उदय सिंह मर गया, ये तेरा बेटा चंदन है, और अब तू चंदन को राजा बनवाना चाहती है, मतलब Banvir को हटा दो चंदन को बना दो, फिर तो Banvir में क्या कमी है, वही बैठा है। पन्ना धाय ने कहा बात तुम्हारी सही है, दुनिया में धोखे होते हैं, तुम्हें भी लगता होगा मैं भी तुम्हारे साथ धोखा कर सकती हूँ, चलो तुम तो नहीं पहचानते, उदय सिंह को बूंदी वाले तो पहचानते होंगे, नंदियाल वाले तो पहचानते होंगे, कहा तो बुलाओ। बूंदी वालों के पास मैसेज किया चुपचाप आओ रे इधर। बूंदी वाले आए, बूंदी वालों को कहा इसको पहचानते हो? अरे ये तो हमारे वाला भांजा है, कहां था तू इतने दिन? उदय सिंह ने कहा ये मैं हूं, ये हमारा Kumbhalgarh है और ये हमारी पहाड़ी हो रही है, मैं इधर ही बैठ के पहाड़ी करता रहता हूं। तो अब ये क्लियर हो गया था कि ये कौन है, उदय सिंह। और सलूम्बर वालों ने कहा कि हमारा राणा कैसा हो, उदय सिंह। तो Kumbhalgarh में उदय सिंह को राजा घोषित कर दिया। कहां पे राजा घोषित कर दिया? पर अब Banvir को राजा बने हुए साल भर हो गया था, साल भर कोई बंदा कुर्सी पे रहेगा तो उसके साथ में भी कुछ लोग तो होंगे। अब मेवाड़ में दो फांट, आधे लोग तो कहे कि हम उदय सिंह के साथ है, कुछ लोग अभी भी कहे कि हम किसके साथ में है, Banvir. अब Kumbhalgarh में राजा बना बैठा है उदय सिंह और चित्तौड़ में बैठा है Banvir. एक ने राजधानी बना रखी है Kumbhalgarh को और एक ने राजधानी किसको बना रखी है, चित्तौड़। पर जब तक आप चित्तौड़ नहीं जाओ राजा किस बात के, राजा तो राजधानी में रहता है, राजधानी में कौन बैठा है, Banvir. फिर उदय सिंह Banvir को एक लड़ाई में हराते हैं। Udaipur के पास में एक जगह पड़ती है मावली। कौन सी जगह?
मावली में लड़ाई होती है और मावली के युद्ध में उदय सिंह Banvir को हराता है। फिर Banvir यहां से भाग जाता है महाराष्ट्र। कहां भाग जाता है? उसके बाद Banvir का कोई इतिहास हमें नहीं पता कि कहां गया कहां नहीं गया। और उदय सिंह पहुंचे चित्तौड़गढ़।